लोग सबाब ऐज़ो 24 नी चुटणी ने लईने नियूज 18 नेटवर के सवती पहला प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी नो धमा के दार इंटर्विव लेधो जने तेरे पीए मोदी कॉंग्रस ना चुटणी धंधेरा मुद्धे करया चुआकरा प्रहार तेरे जूओ प्रधा करना चाहते हैं यह पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापूंजी है किसके पास कितना पैसा है किसके पास कितना सोना है सिल्वर है चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुसपैठियों में बाट देना चाहते हैं क्या यह थ्रेट इतना रियल है क्या आप सच मुझ में तो मिडिया का काम है कि हरे कुल्टिकल पार्टी के मैनिफेस्टो की बारी की से जांच परताल कहे मैं इंतिजार कर रहा था कि मिडिया करे पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था मैं को आज कर नहीं रहा कि मुझे मैनिफेस्टों देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिखी छाप है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएगे तिक पता नहीं अब उनकी व्यस्त्रता कुछ और है मैनिफेस्टों में उनकी तरब से जो परोशा गया उतनों गुड़ी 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 उशालते रहें फिर मुझे लगता भी तो इको सिस्टिम का बड़ा मिली बज़र लगता है मैंने काफी दस दिन हितिजार किया कि देश इस मैनिफेस्टों में जो बुराइया है उसको कोई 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 कि निस्पक तरिए से आता है तो अच्छा है 2006 का एक विडियो जो वाइरल हो रहा है जिसमें मनमोहन सिंग्जी ने कहा है कि गरीब मुसल्मानों का पहला अधिकार रिसोर्सेस पर है यह उन्होंने साफ का है आपने उसको मैनिफेस्टों में भी यह बात पॉइंट आउट की है कि OBC का OBC रेजर्वेशन का जो है पार्ट लेकर वो मुसल्मानों को दे दिना चाहेंगे और 2004 से 2014 के बीच में उन्होंने 4-5 बार ऐसा करने की कोशिश की भी है अरे भाई यह तो बड़ा इंट्रेस्टिन सवाल आपने पूचा है जरा मेरा जवाब लंबा हो जाएगा लेंगे देश के लिए मुझे बताना पड़ेगा अब कॉंग्रेट का इत्यार देश दूजिए कि नब्बे के दसक से यह मांग उठी है देश में समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था कि हमारे लिए कुछ होना चाहिए उसके लिए अंदोलन हुए है नब्बे से पहले कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिश कर दिया उसका विरोत किया उसको दबाने की कोशिश किया यहने नब्बे के पहले कॉंगा दसक है फिर उनको जितनी भी कमिशन बने जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रिपोर्ट्स OBC के विचार के प्रक्ष में आने लगे अब उनके से भारोसे कोगी वो नकारते रहें रिजग करते रहें दबाते रहें दब्बे के दसक में उनको लगा लभी अब इसको जड़ा उनकी वोट बेंक की राजलीति के अनुसार उसको टन दिया जाए उन्होंने पहला पाप की कैया नाइंटीज के दसक में करना टका में उन्होंने धर्म के आधार पर मुसल्मानों को अभी सी गोशित कर दिया यानि देश के OBC को न कारना, उस विचार को दबाना, उस विचार को रिजेक्ट करना, लेकिन राजनीती खाकर मुसल्मानों को OBC गोसित करते ना है केंद्र से कॉंग्रिस गई, 2004 तक यह प्लान ठप रहा, उनका इरादा पक्का नहीं हुआ, 2004 में उफिराए, तो आते ही आंद्र में मुसलिम को OBC कोटा यह देना ताय का लिया, मामला कोट में जाके उलज गया अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान में मिला हुआ है, भारत के समसद ने दिया है, समिधान के मुलभूत भावना के प्रकाश में दिया हुआ है, 27 परसंट सहद लगाने की उन्होंने तहरी करती है, डाका डालने की कोशिश की है 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसल के मिटिंग भी जी, NDC की मन मोहन जीन की ने बयान पर भाद बड़ा हंगाम हो गया दो साल कॉंग्रेस पूरी चूप रही, 2009 के गोश्रापत्र में फिर सह इसका जिक्र किया 2011 में, केमिनेट नोट है इसका, 2011 के केमिनेट नोट में वो भी सिके 27% हिस्सा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना, उन्होंने तै किया जी 2012 UP चुनाओ में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फायदा नहीं हुआ 2012 आंद्रा हाई कोड ने इसको रिजक कर दिया, रद कर दिया, कानूनी जज्मेंट आ गया SC में गए, सुप्रिम कोड में गए, वहां भी उनको कोई रिलिफ नहीं मिला 2014 के गोशना पत्र में भी, दर्व के आधारपार आरश्वन की बात कही है जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना, तब तो कोई RSS वाले, BJP वाले संविधान जबा में नहीं थे बाबा साब आमरेकर जेसे लोग बैटे थे, पंडिक नहरू जेसे बैटे थे, साथा अवल्लपाय बैटे थे, देश के कई महापुर्स बैटे थे उन सबने लंबे चिंतन के बाद पाई किया था, कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं दिया जा सकता दोजर चोबीस के चुनाव में आप देख रहे हैं, उनका मेनिफेस्ट और मैंने का, इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है अब ये जो उन्होंने सित्या बनाई है, मुझे बताईए कि देश के लोगों को ये जिस प्रकार से सम्मिधान की दज़िए उड़ा रहे हैं, जिस प्रकार से लोग को बापा साब आमबेट कर को, अब बानित करते हैं SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं, OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कर नहीं करना चाहिए मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं, जो करम के धनी हैं, जो निस्पक्ष हैं, उनका इदाईत्व बनता हैं, कि ऐसे समय देश को वो एजुकेट करें, सही चीज़े बताएं